दबाने की चेश्टा कर रहे हैं और दबा रहे हैं ये इंप्रेशन RSS और BJP की सरकार पुरे देश में बहुत साफ तोर पे दे रही है सुप्रीम कोट पर दबाव बनाना है डारेक्ट या इंडारेक्ट परोक्ष या प्रत्यक्ष रूप से सबसे बड़ा खत्रे ये दो हैं देश की चंता 95% से ज्यादा ये चाहती है कि किसी भी हालत में किसी भी किमत पे EVM से चुराव नहीं होना चाहिए ये तानाशाही सरकार पर हम लोगों को मार भी देंगे तो हम रुकने वाले नहीं है ये जंता की आवाज निश्पक्ष रूप से फैसला करो जंता आपके साथ खड़िये सुप्रीम कोट के साथ हम सब खड़े हैं बिल्कुल कोई सुप्रीम कोट पर दबाव इस सरकार को बनाने नहीं दिया प्रेशर बनाना बंद कर दो आप लोगों को बहुत बड़ी सजा देगी जंता अगर आप प्रेस पर दबाव बनाओगे किस तरीके का अपोजिशन पार्टी के लीडर्स पर दबाव बनाओगे अभी जो सुप्रीम कोट के बात मजबूत करने के एक इंप्रेशन ये सरकार द्वारा दिया जा रहा है कि जिस प्रकार से वो देश के सारे संस्तानों को दबाने की चेश्टा कर रहे हैं और दबा रहे हैं ये इंप्रेशन आरे से सर बीजेपी की सरकार पूरे देश में बहुत साफ तौर पे दे रही हर एक संस्तान पर इलेक्शन कमिशन पे भी हमें भी इलेक्शन कमिशन के उपास उस दिन जाने नहीं दिया कहीं वो मशीने ना देने उनकी आत्मा जाग ना ज़ेंगा। तो हम समझ सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के उपर पहले भी प्रेशर था 2018 में चार सुप्रीम कोर्ट के जजजेंगे बताया ऐसा एक इंप्रेशन जा रहा है कि सभी संस्थानों के उपर और सुप्रीम कोट के ओपर भी एक प्रेशर बिल्डब करने की चेश्टा की जा रही है कि इस पक इस बात में खास तौर पे सरकार के खिलाफ कोई फैसला ना दिया जाए ऐसा इंप्रेशन सरकार खुदी प्रियर्ट करें इससे ज्यादा खतरनाक बात देश में कुछ नहीं हो सकते कि यह सबसे दूसरी ज्यादा खतरनाग बात है पहली खतरनां को एक ही है चुनाव सिर्फ और सिर्फुर्फ बैलेट पेपर से होगा एबी एम से नहीं होगा यह देश के लिए तो इवियम के खिलाब तो यह हम लोग भी इशायद यह सोच रहे थे कि जंता इस बार विशह में जागरूप नहीं है लेकिन जो अब रिस्पॉंस आ रहा है यह हम लोगों का शुरू किया हुआ इनिशेटिव है ही नहीं यह बात बिल्कुल साफ हो गई है यह 95% से भी ज्यादा जंता की आवाज है जो हम लोग उठा रहे हैं यह बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो गई है जो फोन हमारे पास सब्सक्राइब यह बात तैय हो गई है यह हम लोग नहीं कर रहे हैं कुछ भी यह भारत देश की जंता 95% से ज्यादा यह चाहती है कि किसी भी हालत में किसी भी किमत पर इविंशे चुनाव नहीं होना चाहिए चुनाव सिरफ मत पत्र से होना चाहिए एक बात तो यह साफ ह हो जानी चाहिए सब को अब फोन करकर करके और रास्ते में चलते हैं वकील आम आदमी हमें क्या बोल रहा है आप इन से अगर पीछे अट गई आपकी तो हम आपको कभी माफ नहीं करें जो आप यह कह रहा हो नो जान दे देंगे एविंसे इलेक्शन नहीं होनें करने भारत देश की जंता आपको माफ नहीं करेंगी यह हमें लोग रास्ते में रोख रोख के बोल रहें तो एक बात तो यह साफ है दूसरा हम लोग अब 16 तारिक को क्या करने जा रहे है बानू जी ने तो बड़े अराम से बता दिया पंदरा की शुट्टी गोशित कर लेकिन वो पंदरा की चुट्टी भी करती क्योंकि है मार्च रह hiring सिरभ और शिरफ हम नहीं चाते हम नहीं चाते कि बहुत बड़ी संख्या में लोग आए मैं आपको फिर बता रहा है तो उससे भी आप लोग समझ सकते हैं कि पंदरा तारिक को चुप्टी लेकिन Жवियर मैं इसक सब्सक्राइब गुरुप से आते हैं जो सरकारी वकील है में आपको यह मज़िदार बात बता रहा है वह भी हमारा अब भानुभाई का और दूसरे जो बहतम साहब हैं जितने हमारे लॉयर्स हैं उनका हाथ पकड़ पकड़के बोल रहे हैं भाईया इससे पीछे मत अट जान से तो सोला तारिक को सुप्रीम कोट को और यह हमारा फ़र्ज भी है सुप्रीम कोट के जजिज ने चार्ट जजिज ने गुहार भी लगाई थी और इंडारेटली बहुत सारे रिटायर होके चीफ जस्टिस बोलते ही रहते हैं हमारी जिम्मेदारी है देश की जंता की जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड होता है इस पैसले में इसका कोई लॉजिक नहीं है यही हम गोहार लगाने जा रहे हैं कि जब आपने खुदी सुप्रीम कोट ने बोल दिया कि वीवी पैट वाले जो वोट होते हैं तो यह एक रुपे की मोहर जो नहीं लगाते हैं एक रुपे के कर्चे वाली यह हजारों रुपे की पूरी तीन मशीने खरीद के उसका एक रंबा प्रोसेस करने की क्या ज़रत है यह सुप्रीम कोट की जज्ज्मेंट की जो सुप्रमनियम स्वामी साब की जज्ज्मेंट है उसी की रूप से हम यह बात बोल रहे हैं इसमे कि मुझे नहीं लगता कि किसी भी कोट को दुनिया की दूसरे सुप्रीम कोटों को तो कोई इसमें भिचख नहीं होई और उन्हें तुरंथ जर्मनी के सब जगासे इसको खलब धक्का देए कुडे की गब्बे डाल दिया कुडे दान में डाल दिया तो हमें कोई शक्रशब़े की गुंजाइश नहीं है कि हमारा सुप्रीम कोट भी इसको 저 कूड़े दान में ही डालेगा श्रेडर में डालेगा लेकिन अगर यह impression सरकार रही एक हम सुप्रीम कोट को भी जैसे हमने विपक्ष के नेताओं को जैसे प्रस के लोगों को दबा साथ हम सब खड़े हैं विल्कुल कोई सुप्रीम कोर्ट पे दबाव इस सरकार को बनाने नहीं दिया जाएगा यही डिमांस्ट्रेट करने हम लोग 16 तारिक को पट्याला हाउस के गेट नंबर 4 से उसी जगा जिस जगा से पांच नंबर 5 तारिक को प्रटेस्ट या एक हैं सिर्या परजी नंबर 4 पोट्याला हाउस के गेट नंबर 5 तीन बजे फिल्ली और यहां से बाहर से ना चाहें देशर गेट motivation का हाली है यह एक तरह का डेलिगेशन है फिर हम जाके सुप्रीम कोड के साथ खड़े रहेंगे उनके सामने एक जंता की दीवार बनके कोई हिम्मत ना करे सुप्रीम कोड पे किसी प्रकार का प्रेशर बनाने की यह सिंवॉलिक हम लोग मार्च बढ़ा इसमें मैं और और जो इब्या दिमोंस्ट्रेशन हो कि जो दूध का दूध पानी का पानी कर दे जो लोग यह election competition के बोल रहा है अभी एर हमारी टीज चल रही हैँ हमारी मचीन हमने उने देने को तयार हैं वह अपनी मशीन के सामने भी demonstrate करेंगे कि हम सच्चे हैं और यह जूटे हैं और election commission के उपर दबाव बनाके यह जूट साबित कराया जा रहा है यह हम आप सब लोगों सभी गुजारिश करते हैं एक आखरी चीज यह सरकार को आस तोर पर हमिच्छा साहब को यह हम गुजारिश समझ लें warning समझ लें या जो में समझने इस देश की opposition के उपर pressure बनाना बंद करण कि इस देश की press के में प्रेशर बनाना बंद कर दो, प्रेश को पुलीस से दबाना बंद कर दो, यह अच्छी बात नहीं है, जनता जाब गई है, जनता उट खड़ी हुई है, आप लोगों को बहुत बड़ी सजा देगी जनता, अगर आप प्रेश पे दबाव बनाओगे किसी तरीके का, अपोजि इतना सा भी एक मिलिमीटर भी हम समिधान और कानून के बाहर नहीं जाते हैं, पुलीस का प्रयोग करके यह हम पे हमले, जो क्रिमिनल हमले कराने हैं, वो बंद कर दिये जाएं, हम पीस्फुल हैं, पीस्फुल रहेंगे, और आरसेस के गुंडों को भी किसी प्रकार का बॉ